Maharashtra की राजनीति में अब आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। AnantHegde के बयान पर संजय राउत का पलटवार, 40 हजार करोड़ वापस भेजना Maharashtra के साथ गद्दारी। तो संजय राउत ने अब ट्वीट के जरिए निशाना यहां पर साधा है बीजेपी पर और पलटवार AnantHegde के इस दावे पर किया है कि कहीं ना कहीं ये गद्दारी हुई है Maharashtra की जनता के साथ। तो 40 हजार करोड़ वापस भेजना Maharashtra के साथ गद्दारी, तो संजय राउत की तरफ से ये पलटवार किया गया है। तो Maharashtra की राजनीति में अब आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। AnantHegde के बयान पर संजय राउत का पलटवार, 40 हजार करोड़ वापस भेजना Maharashtra के लिए साथ बड़ी गद्दारी। तो आपको बता दें कि AnantHegde बीजेपी सांसद की तरफ से दावा ठोका गया है। खुलासा उन्होंने करते हुए कहा कि 80 घंटे का सीएम इसलिए बनाया गया ताकि केंद्र के 40 हजार करोड़ रुपयों को बचाया जा सके। अगर ऐसा नहीं होता तो एनसीपी, Congress और शिवसेना इसका दुरुपयोग कर सकती थी। और अब इसी पर पलटवार करते हुए संजय राउत की तरफ से ये ट्वीट जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस ट्वीट के जरिए उन्होंने साफ तौर पर कहा कि 80 घंटे के सीएम फडणवीस ने 40 हजार करोड़ केंद्र को भेज दिया, ये बड़ी गद्दारी है Maharashtra के साथ। तो ये वो ट्वीट संजय राउत की तरफ से किया गया है जिसके जरिए उन्होंने सीधे बीजेपी पर और देवेंद्र फडणवीस पर भी निशाना साधा है। तो Maharashtra के साथ गद्दारी है, AnantHegde के बयान पर संजय राउत का पलटवार ट्वीट के जरिए। तो अब आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। आपको बता दें कि अनंत कुमार हेगड़े ने कहा था कि 40 हजार करोड़ की केंद्र की राशि थी, अगर Congress, एनसीपी और शिवसेना सत्ता में आते तो वो 40 हजार करोड़ रुपए का दुरुपयोग करते और यही वजह है कि केंद्र सरकार के इस पैसे का विकास के लिए इस्तेमाल में नहीं लाया जा सके, इसके लिए ड्रामा किया गया। तो बहुत पहले ही बीजेपी की योजना थी, ये दावा AnantHegde का है। और अब उस पर पलटवार करते हुए संजय राउत ने कहा कि 40 हजार करोड़ वापस केंद्र को भेजना ये Maharashtra के साथ गद्दारी है। तो अब आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। AnantHegde के दावे पर खुलासा होने के बाद अब संजय राउत ने पलटवार ट्वीट के जरिए।